ओम शांति। 27 मई 2023 की साकार मुरली से होमवर्क। Aaj ki Murli se हम लक्ष्य लेंगे, सपूत बच्चा बन बाप से पूरा वर्षा लेना है, अर्थात नारायण को वरने लायक बनना है। सपूत बच्चे की विशेषताएं Aaj ki Murli se लेंगे। निरंतर योगी, श्रीमत पर चलने वाला, पवित्रता की धारणा और रूहानी सेवा में बिजी रहने वाला। निरंतर योगी बनने की आज की बाबा ने विधि बताई है कि तुम्हें निरंतर योगी बनना है। जितना तुम बाप के साथ योग लगाते जाएंगे, बुद्धि का ताला खुलता जाएगा, तुम पारस बुद्धि बनते जाएंगे, श्राप मिटते जाएंगे। तो इसकी विधि बताई निरंतर योग की। अशरीरी स्थिति, अशरीरी बनने का अभ्यास करना है। इसके लिए बाबा ने कहा, ये शरीर पुरानी जुत्ती है, इसको बुद्धि से भूलकर बाप समान अशरीरी बन मुझे याद करो। जब हम निराकारी बन निराकारी को याद करेंगे तो स्वतः ही आत्मा के पाप भस्म होते जाएंगे, अर्थात आत्मा सच्चा सोना बनती जाएगी। दूसरा, निरंतर योगी रहने के लिए बाबा के साथ भिन्न-भिन्न संबंधों का अनुभव करेंगे। जैसे कि पिता के संबंध से अगर हम बाबा को याद करते हैं तो संगम पर हम ईश्वरीय गोद लेते हैं। हम बाप के बनते हैं 21 जन्मों का वर्षा लेने के लिए। 21 जन्मों की राजाई हमें मिलती है। जब हम बाबा के बनते हैं तो हम सदा सुखी, सदा शांत हो जाते हैं, अर्थात आत्मा के अंदर विकार नहीं रहते तो आत्मा शांत हो जाती है, गुणों से संपन्न हो जाती है तो आत्मा सुखी बन जाती है। तो इसी तरह साजन के संबंध से बाबा को याद करते हैं तो बाबा कहता है, मैं, मैं साजन तुम्हें गुलगुल बनाकर साथ ले जाऊंगा, नैनों पर बिठा करके तुम्हें साथ ले जाने आया हूँ। सतगुरु के संबंध से याद करते हैं तो सतगुरु हम कांटों से, हमें कांटों से फूल बनाते हैं।
सतगुरु जो है हमारे पापों को भस्म करते हैं, हमें पतित से पावन बनाते हैं। और टीचर के संबंध से याद करते हैं तो टीचर हमें पढ़ाई पढ़ाते हैं, इस सृष्टि चक्र का ज्ञान देते हैं। इस पढ़ाई से हम देवता बन जाते हैं, हमें वर्णों का ज्ञान मिल जाता है, हम क्या थे और क्या बनना है। पंडा बन करके हमें सच्ची सच्ची रूहानी यात्रा कराते हैं, तीर्थ यात्रा पर ले जाते हैं, अर्थात हम तीनों लोगों की यात्रा कर सकते हैं। तो सारा दिन चलते फिरते बाबा की याद में रहना है। दूसरा है श्रीमत, कोई भी इवल बातें ना सुननी है ना देखनी है। तो बाबा ने कहा माया के संग से अपनी संभाल करनी है। जितना हम माया के संग से अपनी संभाल करते जाएंगे उतना ही हम सतयुग में ऊंच पद पाएंगे। तो वारिस वही है जो अपना को माया से अपनी संभाल रखते हैं। इस श्रीमत पर चलना है। बाप समान निरअहंकारी निस्वार्थ बन करके सेवा करनी है। बाबा ने कहा काम विकार के वश में आकर के एक दो को दुख नहीं देना, काम कटारी नहीं चलाना है। तो बाबा ने कहा ब्राह्मण बने हैं तो तुम्हें सपूत बच्चा बन करके दिखाना है। पवित्रता के लिए भी बाबा ने कहा तुम्हें अपने दिल दर्पण में देखना है, पांच विकारों का भूत तो नहीं है। बाप आए ही हैं हमें पांच विकारों के भूत से छुड़ाने के लिए। इसी का ही यादगार भक्ति मार्ग में है कि श्री कृष्ण ने भगाया, लेकिन बाबा ने हमें भगाया है। हमारी आत्मा रूपी ज्योति जगाकर हमें छी छी विकारों से छुड़ाया है। तो हम संगम युग की स्मृति लेंगे कि संगम पर हम ब्राह्मण कुलभूषण ब्रह्मा मुख वंशावली बनते हैं, हम ही स्वदर्शन चक्रधारी बनते हैं, हम ही वर्णों का चक्कर लगाए हैं और हम अभी हम ही देवता बनने का पुरुषार्थ कर रहे हैं, अर्थात नारायण को वरने का पुरुषार्थ करते हैं। सत, सतयुग की स्मृति लेते हैं तो सतयुग में हर आत्मा पवित्र होती है, तो वहाँ अहिंसा परमो धर्म होता है, सर्वगुण संपन्न होते हैं, सोलह कला संपूर्ण होते हैं। ये विशेषताएं हमें संगम पर ही धारण करनी है। ये पवित्रता की धारणा की स्मृतियाँ Aaj ki Murli में बाबा ने बताई है। और सेवा के लिए कहा है कि ज्ञान का कलश मैंने माताओं के ऊपर रखा है, तुम्हें दूसरों को बाप के घर का रास्ता बताना है, वर्षे का अधिकारी बनाना है और बाप सर्वव्यापी नहीं है इसका ज्ञान देना है, अंधों की लाठी बनना है। इस तरह जो वारिस क्वालिटी की आत्मा होगी रूहानी सेवा में भी बिजी रहेगी। तो इन सभी विशेषताओं को धारण कर हम नारायण को वरने लायक बनेंगे। ओम शांति।